Hello and welcome to loveneeshsirkiclass channel. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 39 जो कि कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के भूगोल विषय से और इसमें आज हम फिर से एक बार मानचित्र कार्य की पुनरावृत्ति कर रहे हैं। यानी जो आपके फर्स्ट टर्म में आने वाले मानचित्र हैं ना, उनकी एक बार फिर से हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, revision कर रहे हैं। तो आज हमें भारत के रेखा मानचित्र में किन किन चीज़ों का अभ्यास करना है वो जान लेते हैं। नीचे दिए गए मानचित्र कार्य का अभ्यास कीजिए। किन किन कार्यों का? जैसे पर्वत चोटियों में अनाईमुडी जो कि केरला में है, कंचनजुंगा जो कि सिक्किम में है और केटू जो कि जम्मू कश्मीर में है। फिर उसके बाद पठारों का अभ्यास करेंगे जिसमें दक्कन का पठार है जो काफ़ी फैला हुआ है, छोटा नागपुर का पठार और मालवा का पठार। पर्वत श्रृंखलाएं जास्कर, अरावली और शिवालिक, तटीय मैदान कोंकण, मालाबार और कोरोमंडल। तो चलिए अब हम इनकी प्रैक्टिस भारत की रेखा मानचित्र या राजनीतिक मानचित्र में कर रहे हैं। तो देखिए केटू यहाँ पर है जम्मू कश्मीर में, कंचनजंगा सिक्किम में, और फिर ये जो बाकी की पर्वत श्रेणियां हैं जैसे कि जास्कर, शिवालिक यहाँ पर है, अरावली राजस्थान में है। उसके बाद यहाँ पर कुछ पठार भी हैं जैसे मध्य प्रदेश का ये वाला हिस्सा मालवा का पठार कहलाता है और ये जो झारखंड का हिस्सा है यहाँ पर छोटा नागपुर का पठार है। फिर दक्षिण में ही एक और पर्वत श्रेणी है अनाईमुडी केरला में। ये जो पूरा हिस्सा मैंने मार्क कर रखा है ये दक्कन का पठार कहलाता है। और तटों में अगर देखें तो ये है कोंकण तट, केरल में मालाबार तट और तमिलनाडु की तरफ कोरोमंडल तट। इस तरह से हमें इसको भारत के रेखा मानचित्र यानी राजनीतिक मानचित्र में दर्शाना है। तो इसके अलावा आप इसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा क्योंकि आपको एग्जाम में इन्हीं में से कुछ आने वाला है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक का बटन ही तो दबाना है, दबा दीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिल जाएं। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण ज़रूर लगवाएं क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।